अस्सलाम वालेकुम, welcome back with another video. आज मैं आप लोगों को achar बनाना सिखाऊंगी। achar किस तरह से लॉन्ग लास्टिंग रहता है, सालों साल चल सकता है, काला नहीं पड़ता। टिप्स एंड ट्रिक्स आज के वीडियो में शेयर की जाएंगी। पहले के ज़माने में achar इस तरह से डालते थे कि आम को काट के उसको मसाला लगा के, यानी सिर्फ नमक और हल्दी लगा के पूरी रात के लिए रख देते थे ताकि आम के अंदर जितना भी पानी है वो निकल जाए। फिर नेक्स्ट डे उसका सारा पानी निकाल के उसको जो है ड्राई मसाले लगा के डब्बे में डाल के रख देते थे। फिर उसके बाद थर्ड डे उसके अंदर ऑयल डाला जाता था, वन वीक के लिए रखते थे। उसके बाद उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देते थे। लेकिन मेरी फुफ्फो किस तरह से डाल रही हैं वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे मैंगोज़ जो हैं कच्चे आम, उनको काट के ले आए थे बाज़ार से ही। फिर उसको वॉश किया, वॉश करने के बाद पंखे के ऊपर, पंखे के नीचे <laughs> सॉरी रख के ड्राई किया। फिर तमाम ड्राई मसाले जो हैं एक जगह पे सारे इकट्ठे किए, जैसे नमक, मिर्च कुटी, लाल मिर्च, हल्दी, कलौंजी, मेथी। में अच्छा कलौंजी कम डलती है achar में, क्योंकि कलौंजी ज़्यादा डालने से achar जो है वो जल्दी काला पड़ जाता है। तो कलौंजी की क्वांटिटी आपने कम रखनी है। सौंफ, मेथी वगैरह सब कुछ आपने अपनी मर्ज़ी से डालना है। मेथी दाना, ठीक है। Then आपने क्या करना है, थोड़ा सा इसमें ऑयल डाल लें आ मसाले में, ताकि मसाला जो है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और achar की जब इसके अंदर आम की वो डालेंगे स्लाइसेस तो अच्छी तरह से उसके अंदर जो है वो चिपक जाएगा। सो यहाँ पे achar के मसाले को मिक्स किया जा रहा है ताकि इसके अंदर कोई भी नमक वगैरह की गुठली बाकी ना रहे। फिर तमाम जो कच्चे आम हैं उनको कोट किया जा रहा है। यहाँ एक बात का ख्याल रखना है कि achar के आम जो हैं उसके अंदर पानी बिल्कुल भी ना हो, बिल्कुल ड्राई होने चाहिए, क्योंकि पानी जो होता है वो achar को बहुत जल्दी ख़राब कर देता है। सो यहाँ पे अच्छी तरह से मसाले लगाने। आप यहाँ पे थोड़ा सा जो सरसों का तेल है ड्राई मसालों के अंदर वो डाल लें ताकि आम के साथ अच्छी तरह से चिपक जाए। फुफ्फो ने नहीं डाला था, बट मैं आपको ये टिप दे रही हूँ, आप डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, आ, अच्छी तरह से जब आपने ये मसाले लगा लेंगे तो आपने बकेट्स जो हैं वो अपनी फुल ड्राई करनी है, ठीक है। धो के ड्राई कर लें। आपकी बकेट बिल्कुल भी वेट नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा भी पानी का ज़रा नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद आप उसके अंदर डाल लें। हाइजीन का आपने ख्याल रखना है, आपके हाथ भी धुले हुए होने चाहिए achar डालते हुए। और इसके अलावा जो भी आप बर्तन वगैरह यूज़ कर रहे हैं वो सब जो हैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन और ड्राई होने चाहिए। इसी तरह से तमाम डब्बों में आपने डालते जाने हैं achar। अच्छा, आम के बारे में मैं आपको बता दूं कि आप जब कच्चे आम आना स्टार्ट होते हैं आप उसी वक्त लेके achar डाल लें तो ज़्यादा बेटर रहता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो होता है वो अचारी आम जो है वो मीठे होना शुरू हो जाते हैं, फिर आपका achar मीठा डलता है। फिर तेल डालें एंड इंजॉय करें।
तेल डालने के बाद आप achar को जो है वो कवर कर दें। तेल आपने इतना डालना है कि achar उसके अंदर डूब जाए। ये होता है कि achar आहिस्ता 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 नीचे बैठता रहता है तो तेल जो है वो ऊपर आ जाता है। सो आपने क्या करना है, अपनी टेंशन नहीं लेनी, अच्छा खासा तेल डाल लें और उसको फिर रख दें। चार पाँच दिन के बाद achar जो है वो खाने वाला हो जाता है। So I hope you like my video, do like it, share, subscribe. Bye bye, अल्लाह हाफिज़।